लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अजब श로ण थेएली अल्ट्रा चनल्स को साँप्सक्राइब करें कर दो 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 हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है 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 हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ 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 अकर होते न दीवाने तो बाला जे भी विद्या आते न तुम इतनी हशी होती न हम तुम पे भिदा होते अकर होते न दीवाने तो बाला जे भी विद्या आते न तुम इतनी हशी होती न हम तुम पे भिदा होते तुम्हारे भोले बन में भी अदा है दिल सड़पाने की मताता है जी हम को देख आलत देवाने की तुम्हारे भोले बन में भी अदा है दिल सड़पाने की मताता है जी हम को देख आलत देवाने की वहां का तंधरने वाले काश सुंबा अपाओते अगर होती नजीबाती का बाला जेशी दिक्या आते न तुम इतनी हशी होती न हम तुम ते भिदा होते जरा तो चो तो जाने मन ये मोसम लोगे पुर्दन हाई का तुम ही तो मतलब से मतलब नहीं दर है रुत भाई का अची तुम भी यही करते जो तुम मेरी जगा होते अगर होते न देवाने तो बाला जे तिरे क्या होते अगर होते न देवाने तो बाला जे तिरे क्या होते न तुम इतने हसी होते न हम तुम पे लिदा होते गार होते बाला जवते तो तुम अजुए न लक्रीस शांता तुम भी जचे लेवाते साफस्टी वज़ना विरश जेव आए कहां यूब है दूद गदारू पर इस्ते हैं और इन हमाले आश्की समानी में पाणी पीने मिलता तो उकर अभी लेकिन तो नूबर का दंडा करती है!? यह तीन नूमर का दंडा है!!! आट जोन आट पर दंडा बेंगती नमबर का दंडा added डूटी पे हुँ है कोई देखना नहीं है अई अबे मोटे साले के उदास किया उलाद है चर्च में घंटा बजाने के बजाए यहां बचके दारू पी रहा है फादर का नाम खराब कर रहा है हम जै हमल्दास तुन्हें कोंता नाम रोशन के नहीं जी गवर्मेंट की वर्दी पेन को दारू के अड़े पे घुम रही ना अबे मैं आवालदार हूं कहां भी खुम सकता हूं यह जड़ा नहीं जड़ा क्यों करता है जाओ यह तीस मारखा को तुम्हें बता दालो के मैं कौन हूं आबे चौप इसको बता डाल मेरी पावर क्या है पोली स्केशन ले जाक अगर 460 वह चिपका दूंगा तुम्हें चिपका हैं यह तुम्हारा जो एसपी है ना है वो मेरे फादर का भाई है तो क्या हुआ मैं उसको जाकर बोल्डा लूंगा कि तुम्हारी ड्यूटी दूसरी चोगी पे अच्वे मेरी जाओं के दारू कर्ड़े पे आखो दादा दागागरी करते हैं नहीं बताना नहीं बताना क्यों नहीं बताने के भी दाम लगते अरे पुलीस वाले से दाम लेता है तुम्हें तुम्हें दुनिया का माल खाते हैं अगर मैं तुम्हारा थोड़ा था खा लिया तो जन्मत में जाऊंगा ना क्या है लिकिन वह पाचास पजी को बना नहीं है रोद समल कके रहें है तीस वु म मैं य। दे दूंगा आता न उन्हें पूरा घर खाली कर दो रहे सब समान भेग दुबार हमारा समान क्यों भेग रहे हो यह सब जुम मस करो यह सब क्या हो रहा है यह वही हो रहा है जो होना चाहिए अरे पेड्रो पास्कल सामन सब भार भेगे रहे बुढ़िया अपना सामान कर समद्धर करें क्या अगर में यह चुट्य तेस हाथ में देना हे तो अपना हाथ देना इस जोपड़े से ऒर्टा कर मेंडेयर निकल यहाथ चाँ तो में कर दो अब एस साले नालाइको, पैसे मेरे से लेतो, और हुकूम उसका बनते हो, जाब वो, वुजदिल चम्चो, फुटो यहाँ से, अगर दुबारा इस घर की तरफ आख उठा कर देखा तो मैं, क्यों, बहुत ख्यालना अपनी जो रुका, तो यह मकान खरीद के देना इसे, थू, तू क्या खरीदेगा सालाब भीक मंगा कहीं का, झालना वाँ से, हादा! सादर्व देने ने! आप मैंम! नहीं, पिदर, नहीं! आप पुज़े छोड़े दिये! आवे, तु क्या करर्रा है? फदर, इन जैसा पयमानोंने तरीब होगा जिनन बुश लिटियां! खामश, हड़ो, हुआ क्या? मैं बताती हूँ, फादर, पिछले 20 सालों से मेरे पती इस जमीन की देख भाल कर रहे थे, अब उनके सौरगवास के बाद, ये लोग चाहते हैं कि हम इस घर को इस जमीन को छोड़ दे तुम जाओ यहां से, तु भी जा, चल, देखिये, आप चिंता मत किजिए, मैं भानुपरताव से बात करके आपको मुहाफसा दिलवा दूँगा, कितनी बार मैंने तुम से कहा है कि मार पीट मत क्या करो, इन बातों से मुझे सक्त नफरत है, लातों के भूत बातों से नहीं मानतें, सेड़ साँ, मैंने कितनी बार रूपा को समझाये के उस जगा को खाली करदो, लेकिन मेरी बात की परवाही नहीं करती है, आप जानते हो क्यों- क्यूंकि उसे पीटर की शह है, और पीटर को फादर की शह है। ये तो खर दिमाग है, बेवकुफ है, इसकी बात मत सुनिये, आप जो चाहेंगे वही होगा, हाई बैठे, तू जा बेकम जा, आए फादर, बैठे फ्लीज। मैं चाहता हूँ, बानु परताब जी, कि आप कोई ऐसे रास्ता निकालें, जिससे उस गरीब को सर चुपाने के लिए छट मिल जाए। उसलन तो गलत है फादर, जमीन हमारी है, हम जमीन के मालिक हैं, अगर हमने किसी को रहने के लिए जगा दे दी, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि जमीन चुटाने के लिए हमें दूसरी जमीन देनी पड़े। बानु परताब जी, अगर समुंदर में से एक बाल्टी पानी निकाल लिया जाए, तो समुंदर को कोई फरक नहीं पड़ता। बानु परताब जी, आदे गाउं के मालिक हैं आप, दोसो गस जमीन देने से आपको क्या फरक पड़ता है। दुआई लगेंगे आपको उस गरीब की। आपकी बात मैं कैसे टाल सकता हूं। आप जो चाहेंगे वही होगा। रुपा को मैं किसी और जगा दोसो कर जमीन दे दूँगा। ठैंक यूू। एक बात और फादर, जर आप पीटर को समझा दीजेगा कि वह हमारे बिजनस में दखर अंदाज न करे। ठीक है। सिर्फ जमीन से क्या होगा फादर, सर छुपाने के लिए एक छोटा सा घर तो चाहिए। घर बना लेगी रुपा। करीब लोगों के पास खाने के लिए दो वक्त की रोटी तो होती नहीं है, वह घर कैसे बनाएगी। तो तुम चाहते हो के सेट खुद रुपा को घर बना के दे। हाँ। रुपा के घर वालों ने बर्सों की मैनत से वह छोटा सा घर बनाया फादर। और सेट जी को उस जमीन से लाखों रुपे का फाइदा भी तो होने वाला है। वो सब ठीक है पीठर, लेकिन कुछ काईदे कानूं भी तो होते हैं। मैं कुछ नहीं जानता फादर। आप किसी भी तरह रुपा को चालीस पचास हजार रुपे दिलवा दीजे। वरना रुपा को वहां से कोई भी नहीं हटा सकेगा। उस सेट से कह दीजे के अब वो जमीन को हमेशा के लिए भूल जाए। जुम्म जुम्म आज दिन नहीं हुए। आज इनने फादर को समझा रहा है क्या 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 नहीं करना। मेरे फादर से बिलकुल साफ साफ कह दिया है कि अगर सेट जी ने तुम इस 40,000 रुपे और 200 गस जमीन नहीं दी तो तुम वो जगा खाले नहीं करोगी। मगर पीटर वो बड़े लोग हैं। कहीं कोट कचरी चले गए तो उनके पास बहुत दौलत है। तो क्या हुआ। दौलत से आदमी पहलवान नहीं बन जाता। अगर सेट जी ने उस जगह पर बिना पैसे दिया हाट डाला तो मैं उसका नाम और निशान मिटा दूँगा। पीटर तो मेरे खातिर किस किस से दुश्मनी मोल लेते रहोगी। अगर अगर मैरी यह और मेरी जिंदगी में नहीं होथे तो मैं इस दुश्मने को छोड़कर कपका चला गया होता। रूपा के जमीन वाले केस ने सेट भानूप परताब जी दोसों का जमीन मुफत में देने को तैयार थे लेकिन तुम्हारे बेटे पीटर ने टांग अला दी उन्हें माना नहीं उन्हें क्या बोला मालूम क्या एक प्याली चाई मिलेंगी चाई उन्हें नहीं बोला भाई मैं बोल रहा हुसो मेरे बेटे के रिए बुरा बोलकर चाई मांग रहे हो अच्छा बोलते तो कौफी भी पिला देती चाई पीटर के बावा मैं तो सिर्फ चाई मांगा साथ में मिलेगा मिलेगा वो भी मिलेगा लेकिन पहले ये बोलो पीटर क्या बोला उन्हें बोला खाली जमीन से काम नहीं चलींगा 40,000 रुपिया भी चीए इस बात पे पीटर का और फादर का चागेडा और लफ़ला दोनों शुरू हो गया भाई क्या बोल रहा था ये लौट स्पिकर फिर से बोलना महीं तो कुछ भी नहीं बोलना था भाई तेरी यहां क्यों आय था तू मैं तुम्हारे बावा को काफिन का आडर देने आया था किसके लिए मेरे वास्ते भाई मालूम नहीं पीटर मेरा नंबर कभी आएंगा मैं तो इसल कि अरे रे माइकल टिता गुसरी क्यों है इसले आерм PP इसले मेरों से साइकल बना और दिया फादर ने पीटर को सब्स Radha को रख आए कर दिमों हो गया अब महीं उसका आइसा कच्रों म्म मर2 भर मेरे को याद रखना नूं concludes the Ah कबसे तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ अठ तुम्हारे काम में देरी हो गई मेरे मेरे किस काम से टैडी से भी हमारे शादी की बात करनी थी ना तो बात की त मने चाहू ने क्या उने वह क्या है ना हर बात करने से पहले एक ग्राउंड बनाना पड़ता है और वो ग्राउंड बनाने में सारा वक्त निकल गया डैडी को काम पे जाना था, वो ओफिस चले गए, शादी की बात ही नहीं हो पाई पस, तुम सारी जिन्द की ग्राउंड भी बनाते रहना तुम अपने भाईया से जाकर क्यों नहीं कहती, कि आकर मेरे डैडी से हमारी शादी की बात कर ले और वैसे भी लड़की वालों को ही लड़के वालों के घर जाना चाहिए पाप प्रे, पीटर से, उसे पता चलेगा तो मुझे गोली से उड़ा देगा क्यों, महबबत का दुश्मन है वो हर बात मजाग में ले लेते हो, उसे दौलत मन लोगों से नफरत है तो कोई बात नहीं, मैं गरीब बन जाता हूँ फिर मजाग किया तो और क्या करूँ पर रास्ता सोचो न ऐसा करती हूँ, मैं फादर से बात करती हूँ वो भी मुझसे बहुत प्यार करता है और हम एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं नहीं, यह नहीं हो सकता क्यों, क्यों नहीं हो सकता फादर कहां तुम और कहां वो उसके पिताजी इस गाओं के सबसे रईस आदमी है और तुम्हारी पिताजी एक मामूली कारपेंटर जमीन आस्मान का फरक है तुम दुनों के खांदान में मगर आपके यहां तो सब एक समान होता है फादर यार के दुनिया में भी सब बराबर होते हैं फादर, अगर आप चाहेंगे तो हमारी शादी जरू हो जाएगी प्लीज हेल्प में फादर, प्लीज मेरे चाहने पर भी कुछ नहीं हो सकता सेज बानु पताब और तुमारे भाई की एक पल नहीं बनती वो इस रिष्टे को कभी मनजूर नहीं करेंगे इसलिए तुम्हें यह उमीद लेकर आपके पास आई हूँ फादर क्योंकि मैं जानती हूँ कि वो दोनों आपकी बात कभी नहीं टालेंगे लीज हेल्प मी फादर, लीज ठीक है मेरी लेकिन मेरी एक शर्त है जब तक मैं तुम्हारे भाई और रमेश की पिताजी से बात नहीं कर लेता तुम दोनों एक दूसरे से नहीं मिलोगे ठीक है फादर जैसे आप चाहेंगे वैसा ही होगा गुड मेरी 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 बार्ष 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 बार तुम्हें हुआ क्या है मेरी, जब भी मैं तुम्हारे पास आता हूँ, तुम मुझसे दूर चली जाती हो, आखिर ये बेरुखी क्यों? कुछ नहीं, रमेश, फादर ने मुझसे वचन लिया है, कि जब तो को मेरी भाई और तुम्हारे पिताजी से शादी की बात नहीं कर लेते, मैं तुमसे ना मिलो नहीं मिलू, कितनी आसानी से कह दिया कि नहीं मिलू, फादर ने तो कभी प्यार नहीं किया न, इसलिए उन्हें प्यार का अंताजा नहीं, आज के बाद ये कभी मत कह न, कि तुम मुझसे नहीं मिलोगी, पर न, वरना क्या कर लोगे? मैं अपनी जान दे दूँगा, नहीं दिल को बेबदा दड़क में दियादत हो जाती है दिल को बेबजा दड़क में दियादत हो जाती है कोई करता नहीं नहीं बाबा नहीं कोई करता नहीं कोई करता नहीं है महाबत ओ, महांबते हो जाती है, हो जाती है कोई करका नहीं, नहीं वावा नहीं कोई करका नहीं कोई करका नहीं है महांबते, महांबते हो जाती है, हो जाती है करका नहीं है मेरे दिल में है एक लगन मेरे दिल में है एक लगन हर पल तुझ से प्यार करूँ मेरे दिल में एक लगन है हर पल तुझ से प्यार करूँ अपनी खुशी का जाने जाना कैसे मेरे दिल मार करूँ मेरी आर्जू देखो तुझे देखो तुझे सुपोशा हा इस उम्र में नजरों से शरावत हो जाजी है दिल को वे वज़त धरकनी आगत हो जाजी है कोई करता नहीं नहीं बाबा नहीं कोई करता नहीं है मुझाबत तो सहाबते हो जाकी है हो जाकी है करता नहीं है करता नहीं है करता नहीं देखो जाकी है मैंने तुझ में क्या देखा है मैंने तुझ में क्या देखा है लफजों में कहना मुश्किल है तुझे को पारे क्यों लगता है तुई ही मेरी मन्जिल है ये जिन्दरी ख़री हुआ है तेरे ना तेरे ना रातों ये अकसर जाजने की अजत हो जाती है दिल को बेबचा धरकमे की अजत हो जाती है कोई करता नहीं, नहीं बाबा नहीं, कोई करता नहीं है महाबत का महाबत ने पोचाती है, पोचाती है करता नहीं, करता नहीं, करता नहीं है वो लड़की कौन थी, पेटे मैंने पूछा है कि वो लड़की कौन थी उसका नम मैरी है डैड, मैरी, किसकी बेटी है मैं नहीं जानता, मैं जानता हूँ साब वो अपने गाउं का सबसे बड़ा बदमाश पीटर नहीं है यह मैरी उसी की बेहन है पीटर की बेहन? जी हाँ इसका मतलब तुम जानते हो वो कौफिन बनाने वाले एंथनी की बेटी है हाँ डैड एंथनी की बेटी है पीटर की बेहन है लेकिन उनसे हमें क्या लेना देना? मेरी बहुत अच्छी लड़की है आप उससे एक बार मिलकर तो देखिए मिलना क्या है? साब के बिल में सपोले ही पैदा हुआ करते हैं नेवले नहीं बबुल के पेड़ पर काटे ही उगा करते हैं गुलाब नहीं लेकिन गुलाब तो काटों में ही खिलते हैं न? मैं तुम से बहस नहीं करना चाता हूँ, रमेश मगर बाप होने के नाते मैं तुमसे इतना कहना चाहता हूँ कि तुम अभी नादान हो और नादानी में किये गए फैसलों से जिन्दगी भर पच्टाना पड़ता है इसलिए उस लड़की को भूल जाओ इसी में तुम्हारे भलाई है डैड मेरी बात तो सुने मैं कुछ नहीं सुना चाहता रमेश डैड ब्लीज पादर अरे मेरी तुम क्या बात है पादर वो आपने शादी की बात मेरे घरवालों से की मेरी मैं इन दुनों काम में कुछ ज़्यादा ही बीजी रहा लेकिन तुम फिकर मत करो मैं तुम्हारे शादी की बात बहुत जल तुम्हारे भाई से करूँगा पर फादर अगर हमारी शादी नहीं होई तो मैंने कह दिया ना मैं शादी की बात करूँगा याने जल्दी करूँगा अब तुम जाओ God bless you Thank you father या क्यों आई थी? जी वो पादर को कॉलेज के फंक्शन के लिए इन्वाइट करने आई थी इन्वाइट करना था तो चर्च में जाती घर पर जाने की क्या जरूत थी? पादर चर्च में नहीं थे इसलिए ठीक है आइंदा अगर कोई काम हो तो चर्च में मिलना घर पर जाने की कोई जरूत नहीं समझी? चलो जाओ रमेश तुमने सुबा से खाना भी नहीं घाया अभी तक सोई भी नहीं क्यों आपने आपको सता रहे हो? डैड, आप मुझे समझने की कुशिश कीजिए मेरी के बगएर अब मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता मैं उसके बिना जिन्दा नहीं रह सकता आप मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजिए अगर रमेश के डैडी ने शादी से इंकार कर दिया तो नहीं ऐसा नहीं हो सकता अपने प्यार पे मुझे पूरा फरोसा है मैरी क्या बात है बेटी सुबह से खाना भी नहीं खाया और अभी तक सोई भी नहीं कुछ नहीं मामी बस नीन नहीं आ रही खाना खा ले और जल्दी से सो जा बहुत रात हो गई है ले बेटी ले आपका घर छोड़कर जा रहा हूं जहां तु पैदा हुआ है हाँ डैड छोड़कर जा रहा हूं मैं इस घर को क्योंकि मेरी खुशी अब यहां नहीं मैरी के साथ है देखो बेटे हर मा बाप अपने बच्चों की भलाए के बारे में सोचते हैं यह धन यह दौलत जो मैंने दिन रात एक करके कमाए हैं सब तुमारे लिए बेटे आपकी यह धन दौलत तराजों के एक पलड़े में रख दो और दूसरे पलड़े में मेरा प्यार मेरे प्यार का वजन जरूर आपकी दौलत से बारी होगा मैं आपसे विंति करता हूं पापा मुझे मेरा प्यार दे दीजिए मैं समझूगा मेरे पापा ने दुनिया की सारी दौलत मेरी जोली में डाल दी बेटे अगर यही तेरी सित है तो मैं हार क्या तू चित किया बेटे पापा आप हाँ बेटे थेंक्यू पापा मैं अभी जाकर मेरे को बताता हूं अरे हाँ बेटे सुनो बेटे मैं चाहता हूं कि शादी होने से पहले तुम आपते पाउं पर खड़े हो जाओ क्योंना तुम कुछ दिनों के लिए बेंकोक चले जाओ और वहां आमारी फैक्टरी की देखबाल करो बेंकोक पापा? बलकि कल ही एक बहुत बड़ा टेंडर खुडने वाला है मेरी जगा तुम जाकर उस टेंडर को भरोगे ठीक है पापा आप जैसा कहेंगे वैसा ही होगा शाबाश मैरी तीक तेरा पागल प्रीमी आ गया जाना तुम तुम यहां क्यों आए? मुझे तुमसे कुछ जुरूरी बाते करनी है तुम यहांसे चले जाओ मैं नहीं जाओंगा लीज रमेश जाओ यहांसे यह क्या जाओ जाओ की रट लगा रखिये मैं जो कहना चाहरा हूं उससे सुनो टैडी ने शादी के लिए हां करती है सेच मैं नहीं कहता था टैडी मेरी कोई भी बात नहीं ठुकराएंगे एक प्रॉब्लम है मेरी मुझे दस-पंदरा दिन के लिए बैंकॉक जाना पड़ेगा बैंकॉक? लेकिन क्यो? टैडी के कुछ ओफिस का काम है ओ नो ओ येस और दस-पंदरा दिन ही की तो बात है मैं वाँ जाता ही तुम्हें फोन करूँगा फोन? मेरा मतलब है खत लिखूँगा ठीक है टेकिर आफिसाफ बैं बैं फादर फादर ये ये फादर फादर करके भी क्या मांग रहा है मैं एक रुपया नहीं दूँगा मैं आख से रुपया का मांग रहा हूँ फादर मैं तो सौ रुपया मांग रहा हूँ सौ रुपय? मैं तुझे एक पैसा नहीं दूँगा नहीं फादर इतने कठो लोकोभनओं हमनों अगर अपे कठोर हो गए तो मेरा उंखर जो मर गया उसको कैसे दुफना उंगा शाक कैसे दफन आमका और फिछले अफ़ेते देरा अंकल मर गया था आज ये कौन सा मर गया अच्छा अच्छा और जो अगले हफ्ते मरेंगे वो वो मैं सोच को बताता हूँ देखो माइकल तुम ब्रैंडी पीने के लिए अपने अंकल को क्यों मारते रहते हो फादर गाड प्रामिस फादर मैं ब्रैंडी नहीं पीता तो फिर क्या पीते हूँ मैं तो प्योर ठरापीता हूँ मैं तुम्हें शराप पीने के लिए एक धंबडी नहीं दूँगा ओ फादर नहीं दूँगा नहीं दूँगा गुड मॉनिंग फादर गुड मॉनिंग ये लिजे रूपा बंजारन के चालीस हुजा रुपे गिन लीजे गिनने की ज़रूरत नहीं है मुझे तुम पर पूरा बरसा है इन रुप्यों से उस लड़की को सर चुपाने के लिए एक छोटा सा घर हो जाएगा वो सब ठीक है फादर येकिन अभी पीटर को समझा देना कोई लफडाने करें बना ठीक नहीं होगा तुम लोग हमेशे जगड़े की बात क्यों करते हो मिल जूल कर क्यों नहीं रहते हैं ठीक है चलता हूँ मैं पता नहीं कब सुतरेगा पादर पादर आप तो बल्ला के रूपे आगए आपके पास में मेरे को सो रूपिया दो न ये पैसे मेरे नहीं है रूपा के है जिस पर किसी खाग नहीं है समझे ये रूपे तो मेरी खिस्वत में आए रूपा की खिस्वत में नहीं पीटर चला आज सेर चलते है वह तुझे डाबे में खाना खिलाऊंगी और वो थेले मादी खाऊंगी क्यों है मीदे गखा देना मे दिमाग ख्राब हो गया क्या कभी उलिए chic अरे तेरे में क्या कमी यह मुझमें है तू तो सिदा आस्मान से जमीन प्टपकीए न वहां सब विलाइती में मैं आती है ते is Continue आ rule सकती ए पीटर पीटर रुख न ए पीटर मेला दिखा देना एक बार बोला ना नाई पीछे ही पड़ गई है ठीक है जा न मैं भी तेरा पीछा नहीं छोड़ूंगी अभी दिखाती हो रूप वाक्या चीज है कि अ तेर बोला ऊंच उड़ूग। दिल्ली दिखाया नजैपुर दिखाया बंगाली संदे से क्यों न खिलाया यहां जाएंगे वहां जाएंगे कोई वादा अभी तक न तुने ने भाया पागल बनाया मुझे पागल बनाया मुझे को मेला तो दिखला दे वे अनारे बलमा वे मुझको मेला तो दिखला देवे पनाड़ी बलमा तूटी चपल तो सिलवा देवे पनाड़ी बलमा वे मुझको मेला तो दिखला दे वे पनाडे वल्मा तूती चपल को सिलवा दे वे पनाडे वल्मा पास पड़ोसी रोज हमारे पिक्चर देखन जावे इंटर्वल में गरम समोसे रबडी संग संग खावे पास पड़ोसी रोज हमारे पिक्चर देखन जावे इंटर्वल में गरम समोसे रबडी संग संग खावे इंटर्वल में गरम समोसे रबडी संग संग खावे मुझको चटनी तो चटवा दे वे अनारे बलमा मुझको चटनी तो चटवा दे वे अनारे बलमा मुझको मेला तो दिखला दे वे अनारे बलमा हुआ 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 है नया नवेला बाग मेरा मत नजर लगा बेपीर नीबु सेब अनार पके है और पके अंजीर नया नवेला बाग मेरा मत नजर लगा बेपीर नीबु सेब अनार पके है और पके अंजीर मीबू से वो अनार पके है और पके अंजीर खुद को चौकी दार बना ले वे अनारे बलमा खुद को चौकी दार बना ले दे अनारे बलमा मुझको मेला तो दिखला दे वे खनारे बलमा टूटी चपल को सिलवा दे वे खनारे बलमा टूटी चपल को सिलवा दे वे खनारे बलमा अपना ठपाता लगा दे वे खनारी बल्मा अज़को गोदी में बिठाले वे खनारी बल्मा अज़को चतनी नो चटवा दे वे खनारी बल्मा खनारी बल्मा खनारी बल्मा खनारी बल्मा खनारी बल्मा कि अरे वाह मैंदान तो साफ है चलो बैटिंग करें कि क्या बात है दरुआ कि बंद कर रहा है मेरी जान इसलिए बंद कर रहा हूं कि मेरे मन का दरवाजा खोल सकूं मेरी गुलाबों मुगले आजम के सलिम की तरह मेरी हालत हो गई है अनारकली मत तडपा अपने सलीम को मत तडपा अनारकली मत तडपा मेरे दिल की चास बजाते है क्या करते हो मुझे गुद्गुदी होती है जाओ अगबर बात यहां किसे आ गया आरे जा कहीं चुप जाता हो तो इसको हकाल देना है कि आजाओ दर्वाजा खुलना है आजाओ दर्वाजा खुलना है मरने से पहले मेरा घर बसादे देख तेरा यह हैदरबादी जूलियक तेरे पास आया तो मेरा रोमियो बंजा क्या मैं सेक्स बदल दिया उन दोनों का हां अरे भुड़ाओ अपने उमर का तो ख्याल कर कहां तू और कहां मैं सापका क्या बड़ा क्या छोटा भई सापको उमर की क्या प्राबलम है साप तो आखिर साफ होता ना मैं थोड़े दिन तुमारे साथ रह जाओंगा ना तो मैं भी जवान हो जाओंगा ना ये दोनों हाथ तुमारे मेरे हाथ में हैं पर ये ककलक हाथ किसका है भाई एलीन का माई दियर मेरी तुम वहाँ मैं यहाँ तुमसे कोसो दूर हर पल तुमसे मिलने को दिल तडपता रहता है यहां सब कुछ है धन दौलत ऐश वाराम लेकिन लेकिन तुम नहीं हो ना मेरी इसलिए कुछ भी अच्छा नहीं लगता तुम्हारे बिना मैं बहुत बेचैन हूँ तैड़ी से बात करके जल्दी ही लोटाओंगा तुम्हारा रमेश तुम्हारे बिना मैं बहुत बेचैन हूँ तैड़ी से बात करके जल्दी ही लोटाओंगा तुम्हारा हम मैरी की चिट्टी तियर रमेश, तुम्हारा पत्र मिला, लेकिन गौड को कुछ और ही मनजूर है, मेरा भाई विल्यम नाम के लड़के के साथ मेरी शादी कर रहा है, मेरे माता पिता भी यही चाहते हैं, मैं मजबूर हूं रमेश, जब तक तुम्हे मेरा लेटर मिलेगा, तब तक मेरी शादी हो चुके होगी, मैरी वेट्स विल्यम, अच्छा होगा कि हम दोनों अब कभी ना मिले, तो मुझे हमेशा, हमेशा के लिए भूल जाना, जाए, मैरी, मैरी, प्यार छूटा से दुनिया को दिखाने आजा, तू किसी और से मिलने के बहाने आजा, त्यार छूटा है दुनिया को दिखाने आजा, तू किसी और से मिलने के बहाने आजा, तू किसी और से मिलने के बहाने आजा, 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 आजा किसी और से मिलने के आजा को दूटा है एाजा govern तू की और रमकरिंग उना मिलने, आजा, आजा प्या आजा किसी और मा से याजाएं जर, प्या आजा तू तो कहता था कि मैं जान भी दे दूँगा तुछे पहने के जहां दिल का तमाशा देखे एक बलते ही आजा के जमाना देखे इश्क क्या हुए तू किसी आरत मिलने के बहानी ही आजा आजाओ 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 स्सक्राओ आजाओ कभी याद की आखरे आजा तू किसी आरत मिलने के बहाने आजा तू किसी आरत मिलने के बहाने आजा तू किसी आरत मिलने के बहाने आजा आजा, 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 आजा हुआ हुआ है तारไ House वह — अुशन शयलब अूप यह क्या करें यो मेरी मर जाने दे मुझे सलमा मर जाने दे आतम हथ्या पाप है तुमहे क्या करो सलमा तुम अहों मेरी हालत नहीं जानते लेकिं तुम क्यों मारना चाहती हो क्यों आंगर क्यों क्योंकि मैं बच्चे की माँ बनने वाली हूँ हाई अल्ला किसके मेरी रमेश के सल्मा रमेश के लेकिन मेरी तुम अपने साथ एक ननी जान का खून करने जा रही थी तो मैं क्या करूं सल्मा मैं दुनिया को क्या जवाब दू मेरी, इस दुनिया का जवाब आत्मत या नहीं, बलके तुम्हे दुनिया का सामना करना होगा, मेरी, सामना करना होगा मेरी, पादर के पास जाओ, सब ठीक हो जाएगा, मेरे यकीन करो, सब ठीक हो जाएगा, मेरी, सब ठीक हो जाएगा ठीक है, शल्मा अरे क्या बाद मेरी तुम इस तरह रोके रही हूं अ उससे बाद बढ़े भूलो के यह फादर मैं आपकी बात ले रख सक्की फादर एक दिन अचानक रमेश से मेरी मुलाकात हो गए और मैंने खुद अपने जिन्दगी बरबाद कर ली फादर ओ मैं गड़ यह बात मैंने लोगों से चुपा रखिये फादर वह बात अब ज्यादा दिन चुप नहीं सकते इस दिन मेरे माबापको बता चलेगा कि मैं माबनने वाली हो वह जीते जी मर जाएंगी फादर सब अनत हो जाएगा सब यह सब यह सब तुम्हे पहले सोचना चाहिए था आप ठीक कहते हैं फादर उसे बहुत बड़ी भूलो गई फादर मेरे माबाप की सब बचाने के लिए अब मेरे पास एक रास्ता है और वो है मेरी मौत मौत नहीं मेरी नहीं आत्मा तैक बुजदिली है एक बहुत बड़ा पाप है और फिर तुम अपने साथ उस बच्चे को भी मारना चारी हो जिसका कुई दोश नहीं है तो क्या करूँ फादर कितने दिन तक पेट में इस बच्चे को चुपा के रखूंगी मैं और फिर आप तो मेरे भाई को अच्छी तरह से जानते हैं ठीक है मैं आज ही तुमारे भाई और भनुपताव जी से मिलकर जल से जल तुम दुनों की चादी कराने कोशिश करता हूं है भी यह क्या बगवास करने यह तुम बगवास नहीं है अकिकत है मैंने अपनी आखों से देखा और अपनी काना से सुना है मैरी फादर से कह रही थी कि वह उनके बच्ची की मा बढने वाली है नहीं, नहीं ऐसा नहीं हो सकता मरी क्या बात है बेटी, उल्टी आ रही है कुछ नहीं मामी, जड़ा तबिया ठीक नहीं तबिया ठीक नहीं, चल डॉक्टर के पास चलते है नहीं मामी, उसके कोई जरूरत नहीं, मैं ठीक हूं जरूरत नहीं, मतलब बिटी, चल अंदर चल, अंदर आ, अंदर चल क्या बात है बिटी, तुमको छुपा रही हो चुप क्यों हो, बोलते क्यों रही साब साब क्या बात है मुझे माफ कर दो ममी, आदानी में मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई ओ, जीजुस अरे क्या बात है, कौन मर के जो इस तरह रो रही हो न हमारे खांदन की इज़त खतम होगे हम इसकी चाहदी करना चाहते थे बगर ये चाहदी से पहले ही ये सच है पहले ही बेटे की कर्टू तुमसे सर चुका हुआ था रहीसरी का सर तुने पूरी कर दी कौन है वो लड़का? बता दे पिटी देख बेटे तु हमको बता दे कौन है वो लड़का? नहीं तो अपना चीना मुश्किल हो जाएगा बिटे बताना, बोलना मैं बताता हूँ मैं जानता हूँ कौन है वो कमीना या चाह अंदा पिटे अबंदा बतामा मैंदा नीए नीए पिटे पिटेर पिटेर पीटर, क्या हुआ रुपा, पीटर बो, रुपा क्या हुआ, बोलो ना क्या हुआ, पीटर, मेरी ना हाथ माध्य कर ली मेरी फादर से कह रहे थी, कि वो उनके बच्चे की मा बदने वाली है पीटर, ये टमाटे के तरह लाला लोग का जा रही मैं उस फादर फादर को जिन्दा नहीं छुड़ूगा, अच जाओ अरे, उन्हे फादर का खूल करने को जा रहा है फादर नहीं है अरे, पीटर, क्या बात है तुने मेरी भेहन को धोका दिया है मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा, फलांडेस पीटर, पीटर, ट्या करें, पीटर अच चर्च का बेल ऐसे कैसे बज़रा है लगता है कोई खत्रा है मैं तुझे जिन्दा नहीं को अज़रा है तुझे में क्यों प Όल अबग, एपया है धष्न हाफ, पीटर रुख जा पिटेर चल्ड़ नहीं चोड़ूगा फर्लांडेस मैं चोड़ूगा ऐयो ऐयो फादर फादर कितना खुन नी कल रहा है फादर आप मेरे साथ हॉस्पिटल लेको जातो चोड़ा मुझे आपको तो बहुत चुट लगी है अरे बहुतो चुट लगी है फादर आप जानते हैं ये नादान लड़का मुझवर क्या जाम लगा रहा है जाने दीजे फादर ये तो बहुत ही खर दिमाग और बत्तमीज लड़का है आईए मैं आपको हस्पिल ले चलता हूँ, आईए आईए झाल झाल झाल! in the name of the father and the son and the holy spirit amen may the soul of mary rest in peace the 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 कर दो कर दो औरलен। royal ओ माइ काड़् मुझी यखिन नहीं आता के मेरी ने आत्मातिया कर ली उसका पोस्माटम कर बाये ठाल नहीं फादर क्यों नहीं कर वाया वो ऐसा हुआ कि तुम जाओ वो क्या है कि फादर मेरी की मावाप ने बहुत जिद की कि पोस्तमाटम ना किया जाये, इसलिए नहीं किया, आप मेरी बात को समझनी रहे, अगर दफनाने से पहले पोस्तमाटम करवालिया होता, तो सच्चा ही सामने आ जाती, सच्चा ही तो सामने आ जाती, मगर एक कौणरी लड़की ने प्रेग्नन होने के वज़ा से आत्माहत्ता की, उसके माबाब की इज़त मिठी में मिल जाती, साथ में हमारी भी, इसलिए हम सब ने पोस्तमाटम करने से मना किया, आपने ठीक नहीं किया, उस वक्त आप भी नहीं ही मारे गये, बारा बलातकार हुए, आपको ले खाली पुकट, है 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 यह जोलू, है सपी ऑफिस, यस सार, गिमें फादर फणनेनिस बोल रहा हूँ, आपक्यों जूट बोल रहा है मेरा फादर तो कभी का उपर चला गया, मैं फादर प्रें फणनेनिस, SP सब कुछ काम के लिए भार गए हुए है what the hell is going on go and kill the bastard kill it the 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 I will not allow you to spoil my country the good morning good morning the God bless you the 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 के सर पर बदनामी का दाग है यह क्या कह रहे हैं खेर छोड़ो इस बात को मैं तुम्हारे पास एक जरूरी काम साया हूं हमारे इलाके में लड़की की मौत हो गई है लोगों का कहना है कि उसने आत्मत्या की है लेकिन जहां तक मेरा ख्याल है उसे मार दिया गया है और बिना पोस्माटम किये उसकी लाश को दफना दिया गया है अगर लड़की ने आत्मत्या की है तो भी पुलिस को पोस्माटम करना चाहिए लेकिन पुलिस ने ऐसा नहीं किया इसलिए मैं चाता हूं मेरे भाई कि तुम आकर उस लड़की का पोस्माटम करवाओ आप जैसे चाहते नहीं इस बार रहने दो, बहुत देर हो जाएगी, अगली बार जब भी आउंगा, घर चलूंगा मेरी फादर से कह रही थी, कि वो उनके बच्चे की मा बने वाली है या दगना फरांदेश, चाहे कुछ भी हो जाए, वह तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा फरांदेश सर, आप इस शहर के चेयर मैन, मिस्टर भानु परताब जी, आप इस पेरन कुमार आपके शकल बिल्कुल फादर फर्नांडेस से मिलती है जी हाँ, हो मेरे जुड़ो भाई है अच्छा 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 फादर फर्नांडेस दिखाए नहीं दे रहे सहाब उन्हुंबादर के गाउं में किसी को मिलने गई पादर के आने तक इंतजार करें क्या? नो डॉक्टर, प्रसीड, आईए इंस्पेक्टर, खोदो इसे, खोड़ो इसे आईए वोल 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 कर दो मैं उसे नहीं छोड़ूँगा, जिसने आपकी यह आलत बनाई है, मैं कसम खाता हूँ तुमने यह कैसे सोच लिया, कि मेरी नियात मत्या की सर, जिस तरह से मेरी किलाश पेड़ से लटकी हुई थी, उसे देखकर कोई भी यह सोच था कि मेरी नियात मत्या की नहीं, तुमने ऐसा इसलिये सोचा, क्योंकि मेरी एक गरीब लड़की थी, तुमने इस केस की तहकीकात की यह विदाई से छोड़ दिया, क्योंकि मेरी गरीब लड़की थी, तुम्हें मालूम होना चाहिए, कि आत्महत्या करने वाले की बॉड़ी का पोस्वटम किया जाता ह जी हां, मैं जानता हूं सर, मगर मेरी के माबाप ने मुझसे प्रार्थना की, कि हमारी बेटी की लाश की चेरफार मत कीजिए, हमने बड़े नाजों से पाला है से, इसलिए मैं मजबूर हो गया था, नहीं, मुझे ऐसा लगता है, तुम किसी और बात से मजबूर हो गए, ऐसा मत कहिए सर, द्यूटी मिल आपर वाई बरतने के लिए, मैं तुम्हे सस्पेंड करता हूं, सर वो, यू में गो, एस्प्री साहब, ये देखो, यहाँ जीजिस के सामने खड़े हो को, पादर सब के लिए प्रे करते थे, आव साहब, साहब, यहाँ बैट को फादर लिखने पॉणने का काम करते थे, और साहब, साब ये सोल्फे पर बैट को उनों सुबसब चाय पीते से और अख्बार पड़ते थे दुनिया भर की खबर निखालते थे कि अब कर दो तुम किया बक्वास करें तुम मैं बक्वास दें कर रहो साब उन्हों पंढहे थे अख्बार वो पिटरा को उनको याइब डंडा सिधी तरह से बतादेना कैसे मारा वरना चेमेना कडक और आठ आना फत्ता लगा दूँगा क्या समझे बताता हूं साप आप जरा बेटो फेरे हात में डंडा दो आपको बताता हूं अइसे अई बंद करो ये साब क्या तौशा लगा है चलो आगे बताओ ती मेन अंदर कर दूंगा ताइब ये पिछे का वरांडा है साब फादर रात का खाना खाको या टेल टेता खाना हदम करने के लिए सखाराम ये सर यहां कि हर चीज ऐसी रहने तो ये सर बाहर का दर्वा हलो एसपी साब ठीक है ना मेरा एक येस्ट हाउस ठीक है बहुत बढ़ी है वेरी गुट और किसी चीज की जरूत हो तो मुझसे कहिए जी आँ मुझे पीटर चाहिए मा पीटर मा पीटर कहा हो तुम मैं यहाओ मा पीटर ये क्या हालत बना रखी तुने अपनी पुलिस मेरे पीछे है मा पीटर कितने दिन हो गए तुझे देखे हुए पुलिस आईये साब आईये आप पीटर के पिता है जी हाँ यह कौन है उसका मदारे साब लेकिन यह कॉफिन बॉक्स पर क्यों बैठ हुई है जिस मा के बेटी को पुलिस पकड़के ले गई हो वो कॉफिन पर नहीं बैठेगी तो क्या सोफे पर बैठेगी आईसी मिस्टर एंथनी क्या पीटर के किसी के साथ को दुश्मनी अरे दुश्मनी किससे नहीं साब इसी की वज़े से उसने फादर को मारा लेकिन आप यह कैसे कह सकते हैं मैं नहीं आक्का कहों बोलता है जब पीटर ने फादर को चड़ी से मारा अब पुलिस उसको पकड़के ले जारी थी तो वो चिला नहीं रहा था कि फादर को मार देगा जान से मार देगा कैसे बाप है आप खामोश रही है मिस्स एंथनी एक बाद बताईए मेरी की कॉफिन में मेरी की लाश की जगा फादर की लाश के से आदी साब अपने को नहीं मालूम नहीं मेरा पुछने का मतलब यह है कि क्या पीटर ऐसा कर सकता है अरे साब वो वो तो कुछ भी कर सकता है लेकर साब एक रिक्वेस्ट है फादर की खुनी को छोड़िया गाने वो कोई भी हो फादर बहुत अच्छा आदमी था साब बहुत अच्छा आदमी देखिए आपको पीटर की कोई भी इंफोमेशन हो हमें फॉरन इत्तला कर दीजी जी साब अच्छा मा मैं चलता हूँ बेटे कितने दिनों से भूका होगा तो चलता मैं उख खाने जला यह वे श f Prinz तो चल मेरे साथ पोलिस टेशन ना मैंने इन मैंआ फादल का खुन नहीं किया तु चल तेरे गुच्छ हो खुछ बोलना है उधर बोलना चलकर मैंने फादल का खुन नहीं किया आप मेरा यकिन किजिए मुझे समझने की कोशिश कीजिए मैं आपका बेटा और मैं आपसे छूट नहीं बोलूँगा मैंने किसी का खूल नहीं किया तू चल नहीं रूपा फादा फनेंडेस मर्डर केस के बारे में जो कुछ जानती हो साफ साफ बताओ मैं कुछ नहीं जानती साफ देखो अगर तुम नहीं बताओगी तो हम यही समझेंगे कि तुम भी मर्डर में शामिल हो यह क्या कह रहा है साफ उनके लिए तो ऐसा सोचना भी पाप है तो इसका मतलब यह हुआ कि तुम फादा फनेंडेस को जानती हो उनको कौन नहीं जानता साफ इंसान तो क्या यहां के पेड़ पतों से भी पूछेंगे न तो वो भी बोल उठेंगे कि हम फादर को जानती है वो बड़े अच्छे इंसान थे साफ मगर मगर क्या मगर कभी-कभी अच्छे इंसान से भी गलती हो जाती है साफ साफ-साफ को तुम कहना क्या जाती हो वो हुआ यहो कि मैं अपना पैसा लेने फादर के घर गए मामा ने देखा कि मेरी फादर के साथ बात कर रही है उनकी बात सुनकर तो मेरा कलेजा ही बैठ गया फिर कह रही थी कि वो मा बनने वाली है मगर बच्चा किसी और कभी हो सकता था हो सकता था पर जिस सरह से वो एक दुसरे से बात कर रहे थे उससे तो यही लग रहा था कि फादर और मेरी फादर और मेरी शिराप इधर आओ तुम्हारा पीटर के साथ क्या संबंद है हम दोनों एक दुसरे को चाहते हैं मतलब शादी करने वाले हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि पीटर ने फादर को मारने से पहले तुम्हें बताया होगा कि साब आभ侑 घौम्हार बात मत कीजिए पीरफादर को क्यों मारेगा यसलिए कि तुमने पीटर को फादर और मेरी के बारे में बताया होगा और पीटर ने गुस्यं में आकर फादर का खुन कर दिया साब ये बात जरूर है कि पीटर को बहूट गुसा आता है मगर मेरा दिल कहता है कि उसने फादर का खुन नहीं किया पीटर कहा है यही तो मैं आपसे पुछ रहे हूँ कि पीटर कहा है एक बार मुझे उसे मिलवा दीजिये तो मैं उसे समझाऊँगी कि इस सरब पुलीस से भागते भिरोगे तो पुलीस तो यही समझेगी कि तुमने ही फादर का कुन किया है ठीक है तुम जा सकती हो अच्छा अब तुझे चुरूंगा नहीं मारू नहीं चुरूंगा नहीं साफ नेरी पास सुने साफ साफ यह पॉलीस की नौकरी भी बहुत पावरफूल है साफ इस तसा अदमी है मुझे बात नहीं करता हाथ से बात कर रहा है अगर मुझे बात किया ना तो छे मैना कड़क और आटाना भत्ता लगा दूगा मालीक इसका भत्ता निकाल सकराम इधर आओ तुम जाकर रुपा पर नजार रखो पीटर उससे मिले धरूर आएगा ये सर तुझे बाद में दीख लूँगा तुम फादा फन्नारी इसके आ क्या करते थे मैं साफ मैं उनकी घुलामी करता था साफ क्या मतलब साफ व wszystkies मैं सुबा उनकी नाश्ता दे को उनको उठाता था रात को काना क्हिला को उनको शुलाता था अक्खा दिन में उनकी कि में खिद्मत करता Bears और ये चर्च का घंटा भी मैं जाताता था कब से कर तो एकाम terrified से करता आँ साफ मैं तो खांदानी घंटा बजाओं फादर से कोई लड़की मिलने आती थी बहुत सारी लड़कीया मिलने को आती थी साफ लंबी, नाटी, गोरी, दुबली कुछ लोग तो कनफेशन के लिए आते थे कुछ लोग प्रेयर के लिए मेरी नाम की कोई लड़की आती थी मेरी साफ जितनी भी आती थी उसमें आधी तो मेरी थी क्या मेरा मतलब है उनका नाम मेरी था साफ मेरा मतलब है उस मेरी से जिसने खुद कुछी कर ली ऐयो, वो मेरी साफ वो तो दिन में भी आती थी और रात में भी आती थी तिए तिए तिए, जाएसे! आदब, आदब! आदब, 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 भीज़न, चिसाफ जाफ, एक चट्टान जैसे पुलिस आपसर के आँको मैं हसूँ जप्ति विए, जिसाफ, ग्रॉत जीसुटीप बसली अदब और प्रॉप सा-दे की मैं। चरीर पर जब चोट लगती है, तो गाव बर जाता है, मगर जब दिल पर चोट लगती है, तो गाव नहीं बरता मैं आपके दर्द को अच्छी तरह समझता हूँ, अगर होनी को कौन ठाल सकता है कोई मेरे देवता जैसे भाई पर कीचड उच्छा ले, यह मुझसे बरदाश नहीं होता क्या कुछ नहीं था हमारे घर में, धन, दौलत, इज़त, शौरत, सब कुछ था एक से एक अच्छी लड़की का रिष्टा था मेरे भाई के लिए, लेकिन उन्होंने सब कुछ त्याक कर, सन्यास ले लिया, फादर फनेंडेस बन गए, ऐसे इंसान के लिए आपके गाउवाले कहते हैं, के मेरी के साथ उनके घलत तालुका थे, ठीक, ऐसा सुनने और कहने से पहले, ये जमीन और आस्मान फट क्यों नहीं गए, लोगों का क्या है, कुछ भी बोल देते हैं, कुछ भी कर देते हैं, लेकिन भानु परताब जी, मैं अपने भाई के हत्यारों को ढून निकालूँगा, उनका वह शक करूँगा, कि वो जिन्दगी पर याद रखेंग चलिए, खाना खालेजे, जकराम बोल रहा था कि आपते सुभा से कुछ निखाया, आईए पादाम नो लाताइं कते संदोक में माइकल, वो फादर को मैंने 40,000 रुपय रूपा के लिए दिये थे दिये होंगे भाई, मेरे खूब क्या है? इसलिए कि वो रुपय रुपा को मिले नहीं तो तुम्हें जाको फादर से पूचो जी माइकल, जादा शान पट्टी नहीं, वरना मैं है ना? समझ गया मैं, मैं तुम्हारे मैं कुछ समझ गया भई जई सेंडो भई, तुम्हें चलो आगे मैं तुम्हारे पिछ्छे आता हूँ चलो दर्वाजे खोलो आयो, आगे के दर्वाजे को सील है, और पुलिस का पेरा है, अगर मैं खोलूँगा पुलिस को मालूम पनेगा तो वो लागा मेरी तांगे तोड़ देंगे अरे भईया, आगे के दर्वाजे पे सील है ना? हाओ, तुम्हे काम करो, पिछ्छे का दर्वाजा खोलो, बाकी की जिम्हादार है मेरी है साब, पिछ्छे का ठीक है, लेकिन पिछ्छे का खोलने के लिए थोड़ा लगता ना? अब तो खोलोगे? कोलूंगा कैसा, दर्वाजा तोड़कोते ताम हात में, आम मेरी साब आव साब मेरे पिछ्छे है ये अलमारी अलू जी आवाज दो को करो चाविका है जरा जोर से बोलो जी अब मैं चाविका है मेरे को मालूम है के वादर चाविका रखते थे ये तक्ये के नीच चावि है चल बता, ये तक्ये अयो, चाविका है जी आईकल, चाविका है मैं भी तो यहीं पूछ रहा हूं के चाविका है यहां है चावि सरजी बूध सरजी बूधूध। कौन है विक्रम, मैं अपना बी पादर का भूध पागल हो गया तुछ पागल हो गया तुछ । हाँ सच पादर का भूध मैंने देगा। यू ऐसा टीन सब्सक्राइब, लेकिन देवता जैसे फादर का भूध दनता है। भूत नहीं बन सकते। सेट जी कसम से, मैंने हाथ में चाबी देखे। सेट जी फादर के भूत के। अरे तुने सब्दे में देखा होगा, जा जाकर सो जा। सेट जी अब जाओ इधर, यहाँ जाओ अपने कमरे में जाकर सो जाओ नहीं आराम कर दी। शराप पी के सोया होगा फिर सब्दा देखा होगा। माइकल जी साब, मैं तुम्हारी खाल उतेर दूँगा। सच-सच बताओ, पिछला दर्वादा किस ने खोला। साब, अगर मैं किसी को देखता था तो आपके सामने पकड़ को लाता था ना। बगास बंद करो। तुम्हारे अलावा यहाँ और कोल आ सकता है। आ सकता है साब, पादर फर्नांडेस। क्या। साब, मैं उनका भूत यहाँ देखको हूँ। यहाँ? नहीं, मेरा मतलब है मैं चर्च में देखको हूँ। शेड़ा। पूरे घर की तलाश लो। तुम दुनों दो जाओ, तुम इधर। यह सर। और तुम आओ मेरे साथ। अगर कुछ हाथ लग गया, तो छे मैना कड़क और आट अना फत्ता नहीं लगया, तो मेरा नाम सकाराम धोंडू धांडे कर नहीं है। अरे तो मैं हूँ, मैं क्या भूद्जे से लगता हूँ। इस कवाट के चावी कहा है। ओ चावी मेरे पास नहीं, भूद के पास है। नहीं हो, तक्यकिनी, तक्यकिनीचे नहीं हूँ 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 तुम जा सकते हो। जाओ! जाओ, वहाँ तो कुछ भी नहीं मिला। सर, ये क्या है। ऐसा कैलेंडर कहीं देखा है। पर याद नहीं आरा कहां देखा है। कहां देखा है। येस, आई गट इट। फादर की अलमारी में मिले हुए रुपे इसी कागज में लिप्टे हुए थे। इसका मतलब है कि यहां का वहां से कोई संबंद जरूर है। सेड़ जी, मेरे को भूच से बचा लो सेड़ जी, ने तुम यह खाम खां का मर जाओंगा। माइकल, खामखा तुम लोगों को वहम हो गया है। भूच उत कुछ नहीं होता है। सेड़ जी, मैं मेरी अंकियों से देखा हूँ और वो सेंड़ों मेरे साथ में देखा। अगर तुम दोनों को दिखाई देता है, तो मुझे क्यों नहीं दिखाई देता। सबसे पहले तुम मुझे दिखना चाहिए था, क्योंकि मैं फादर के बहुत करीब था। खबराओ नहीं, मैं हूँ ना, कोई भूत उत नहीं है। आप हमारे साथ है साथ, तो मेरे कुछ डर किस बात कर। मैकल, क्या हो तुम्हारी आवाज़वा। क्योंकि प्रेग छॉत तुम्हारी क्योंकि घ्क्याँ झारी प्रेग हुआ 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 जी राँ ुम्हारी है ख्रों कि kingdoms सेखिशी खञव सेखिशी कि खुच किशिची सेखिशी कि खक रहे हded ऊपwenों कि आत्यक्त पाधर पाध्र वाव यह मMoreने के परना दूर निज कभूत आये था पहले आय था, अभी चला गया चला गया, अच्छा हो, लेकिन नहीं से कैसे चला गया, आप तो जिंदा है जोकर ओ क्या है, भूठ जब आता है ना तो जान लेकर ही आता है हमारे गाओं में पीपल का पेड है सकाराम क्या हो रहा है कुछ नहीं सार, शेड़ जी कह रहे थे, उन्होंने अभी अभी फादर का भूठ देखा क्या वकॉस कर रहे हो मैंने ये कह रहे है ये सच है स्पे साब, मैंने अभी अभी फादर का भूठ देखा है ये आपका ब्रहम है, फादर का भूद आपके पास क्यों आएगा, आपकी फादर के साथ क्या दुश्मनी थी? मेरी फादर से क्या दुश्मनी हो सकती है, बल्कि फादर फणांडिस तो मेरे बहुत अजीज दोस्त है, हो सकता है उनको मेरी याद आ गई हो, और मिलने चले आया हूँ पर आप, आप इतना घबरा क्यों रहे हैं? कमाल खर रहे हैं आप भी, भूत को देखर कौन ने घबराएगा, खैर, आप मत घबराएगे, मैं सकाराम को यह छोड़कर जाता हूँ सार, मुझे पिटर को पकड़ने जाना है, आप रुकिया नहीं यहापे, सकाराम समझ गया मैं, मुझे मरना है तो यही पे मरना है, लेकिन सर, आपका पिस्तूल दे दिजे न, मरूँगा तो किसी को मार के मरूँगा, चोड़ूगा नहीं भूत को, छे मैना कड़क और आट आना फत्ता लगाऊंगा उधार, उधार, नहीं जाना नहीं, बैठे उधार, हिलना नहीं, इसमें गोली ओली है कि नहीं, इधर नहीं उधार रूपा, तुम सोचती हो कि फादर को मैने मार डाला, तो फिर किसने मारा फादर को यही सोच सोच के तो मैं परेशान हूँ, लेकिन फादर की मौट से एक बात साबित हो जाती है, कि मैरी की आत्मत्या फादर के वज़े से नहीं हुई है, इसके पीछे जरूर एक बहुत बड़ी साजिश है, रूपा, मैरी और फादर के कातेलों को मैं जिन्दा नहीं आया था, एक तरफ रख अपने डंडे को, घड़ी घड़ी बजाते रहता है, डंडा बजाये बिना मान के नहीं तू, ए, कुछ नहीं रखा तेरे डंडे में, मेरे आप बड़े बड़े आये डंडे लेकर, आये और चले गए, दंडा चोड़के, नहीं तोड़के, देख म अपने हाथों से पिलाएगी क्या है, नहीं, मुह से, अरे मेरी गुलाबो, मेरी बात, सुनना, ए, भागिय कोई ने सुनना, अंदर गर दूंगा, क्या, तुझे नहीं, तू सुनना, गुलाबो, मेरे बगीचे में आकर, अपना गुलाब के लागे ना, मैं तेरी लाइब कुलाबो इन्हें तुम्हारी लाइव बुना मंगता था तुम्हारे पराद नूच को भेज डा लेंगा इन्हें यह अगिस्यें अब hon relationship किसे हो इंगा देख क्यूま मैं ख confronted अठाट बता ल्रया को अंदर क्या चैनल में एफ घुटा कर दूकARD and जमा ऊदनर को मैं अरड रटना जो हैना उसकी बत्ती बतफित बना को अंदर डाल क्या तेरी जेव मैं अब पकांड़ता है। मैं भी पकांड़ता हूं। बात में तुझे हीटर मारता हूं तब तक तुझे हीटर मारता हूं। तब तक तुं लाइन नहीं मारना.... सबगे? अब याँ कहल रिलू। बुलू। पिटर कॉन पिटर का अरे मैंने तो तुझे भी पिटर समझ लिया ओक्या वैं जिंदरात में पिटर को आरेश करने के बारे में सोचता हूँ ना तो हर आदमी मुझे पिटर ही लगता है क्या अगर तुमें पिटर का पता चले तो मुझे बतादेना प्लीज हो मेरे तरक्षी हो जाएका Cay john Darling से इंस्पेटर बन जाओंगा ठीक है मैं तुमको पीटर का पता जरूर बता दूंगा और हां पीटर के हाथों में हतकड़ी भी तुम्हारे हातों से लगवा दूंगा थेंक्यू ठीक है किमें आपक अब्वकर पूंगा आपकर. मुझे क्या करना है मुझे तो पीटर को पकड़ करना है पिटर अरे शकाराम एक लस पानी ले कर आना यह अ झाल झाल कौन हो तुम? हैस्पी साब वो पीटर मैं ही हूँ जिसकी आपको तलाश है खबरा ये मत मैं आपको मारने नहीं आया सच्चाई बताने आया हूँ हम जानते हैं कि सच्चाई क्या है सच्चाई ये है कि तुम कानून से भागे वे मुझरिम हो सच्चाई ये है कि तुमने फादर का खून किया है ये सच्च है कि मैं कानून से भागावा मुझरिम हो मगर ये सरासर घलत है कि मैंने फादर का खून किया है मैंने फादर का खून नहीं किया है अगर तुमने फादर का खून नहीं किया है तो तुम कानून से क्यों भाग रहे हूँ इसलिए के कानून मेरी बेहन के कातिलों को नहीं पकड़ पाएगा कानून फादर के कातिलों को नहीं पकड़ पाएगा तुम्हारा मतलब है के तुम कातिलों को पकड़ लोगी यही तो कहने के लिए मैं आपके पास यहां आया हूँ, आप मुझे थोड़ा सवाग दीजिए, मैं उन दोनों के कातलों को पकड़ के आपके हवाले कर दूगा कानों ने इतना पाज नहीं है कि तुम जैसे मुझरिमों के सारा ले लेकिन एक बात कान खोल कर सुन लो, अगर तुम वाकई बेकसूर हो, तो अपने आपको हमारे हवाले कर दो, वरना आप कुछ नहीं कर पाएंगे S.P. साब, मैं आपकी इज़त सिर्फ इस ले करता हूँ क्योंकि आप फादर फर्नांडिस के भाई हैं, और एक अच्छ इंसान मैं जा रहा हूँ S.P. साब, मगर जाने से पहले आपसे ये कह देना चाहता हूँ मैं उन लोगों को बर्बाद कर दूँगा, जिन्होंने मुझसे मेरी बहन और फादर को छीना है हाँ, उन्हें मार कर मैं अपने आपको आपके हवाले कर दूँगा रुक जाओ, वरना गोली मार दूँगा आपके रिवॉल्वर में गोलिया नहीं है रुपा रुपा तेमादा खोलो रुपा पीटर ए रुपा, इसकी कोई ज़रुद नहीं क्यों? पुलीस ने मुझे हर गुणा से बरी कर दिया सच सच पुलीस ने मुझे तेमादा रुपा दूब गए मेरे मैन सजन तिरे नैनों में दूब गए मेरे मैन सजन तिरे नैनों में अरे दिल को चैन सजन तिरे नैनों में दूप करे मेरे मेरे सजन तेरी नेलो मेरे आए दिल को जे सजन तेरी नेलो मेरे दूप करे मेरे सजन तेरी नेलो मेर दर्द रुकता नहीं एक बल भी इश्क की ये सदा कह रही है पास से पहले ही बर गए हम चोटे नजरों की ऐसी लोगी है सजनी तेरे मैं समझ प्याल के मोची जिनके अगे दूब करे में प्याल के मोची धूदू मैं दिन राएं सजन तिरे नेलो में सजन तेरे में दूब गए मेरी नेलो में दिल में भी मेरी पीरी चाजर अलके भीव प्याल वहाँ दूब गए दूब दूब तो जाना है, सुनको मेरा ना हूंगा, जिस्त मेरा आता है तू मेरे दिल में साज, रहता है पन की तर्ड, जब जब तू मेरे साबन आए आये दिल माचन सजन तेरे मेरे नुमे सजन तेरे नानों में दूप गए मेरे मैं सजन तेरे नानों में आए दिल को चेल सजन तेरे नानों में हाँ टूप गए मेरे मेरे सजन तेरे नानों में पीटर तूप पीटर तूप पीटर तूप क्या बात है पीटर हाँ पुलीस मैंने पीछे लगी है पुलीस चलो अंदर चलो पीटर ये क्या बहिया सब लोग कहते है कि फादर का खुन आप ने किया नहीं ये सब बिलकुल बखवास है लेकिन जब मुझे पता चला मेरी फादर से कह रहे थी कि वह उनके बच्चे की मा बने वाली है क्या मेरी के पेट में फादर का बच्चा इसलिए मैंने फादर पर हमला किया था लेकिन वह बज गए पाद में किसी और ने उनका खून कर दिया और मेरी के बीट भी फादर का नहीं बहिया, रमेश का बच्चा था क्या कह रही हो तुम क्या कह रही हो तुम मैं ठीक कह रही हूँ बहिया, मेरी रमेश से प्यार करती थी तुमेश ने शादी का बादा करके उसे दोखा दे दिया इसका मतलब है रमेश को निगार है मैं उस दोख के बास को कभी नहीं चोड़ूगा पीटर क्या कर रहे हो तुम ठोड़ो मुझे पीटर ठोड़ो मुझे क्या बात है पीटर कहा है तुम्हारा बेटा बुलाओ उसे क्यों क्या क्या है उसने मेरी बेहन की जान लिए उसने ये क्या कर रहे तुम मेरा बेटा तो दो मैने से इंदुस्तान के बाहर है वो तुम्हारी बेहन को कैसे मार सकता है प्यार के सपने दिखा कर क्या कर रहे तुम याद अखना भानु पताप, मैं तुम्हारे खांदान का नाम और निशान मिटा दूगा चड़ो मुझे, बलिच, हलदार बात कर दूगा, हलदार याद भूदा सेट जी, क्या हुआ जी क्या हुआ सेट जी, सेट जी, पिटर आयता क्या कहा गया, बूलके गया आप घवराय मात, मैं अभी पिटर को हिटर लगाता हूँ, पिटर याद इदर जय, इदर जय, पिटर, उतार पिटर, मैं छोडूगा नहीं, छोडूगा नहीं ओटोब़ा दोड़ोगी तुलें रेस लेंगे रेस्ट्रीन पिरस बागया दो पिट्टर बागया अंनो से इट्टर लगंगवा कहा है पिट्टर इधर इधर आपने पिटर को देखा क्या? नहीं देखा. नहीं देखा, खाली फुकर. पिटर, पिटर, मजी छोड़ूगा नहीं! पिटर, मैं तो कि हिटर लगा उगा! मुझे हिटर लगा के भाग गया. तुम इदर लाना, उधर जाना. मैं इदर लेखा हूँ. जानता है तु, तेरी नीच और गिरिवी हरकत की वजए से, मेरी भेहन ने आत्मत्या कर ली. आत्मा हत्या नहीं की, मार डाला किसीने मेरी को. मेरी को मार डाला. अगर कौन? कौन मार सकता है मेरी बेहन को? कौन मार सकता है मेरी बेहन को? विक्रम. तुम छुट बोल रहे हो. मैं सच बोल रहा हूँ, पीटर. पैंकोक से लोटने के बाद, मैं सीधा तुम्हारे घर जा रहा था मेरी से मिलने. रास्ते में मैंने देखा. मैरी! मैरी? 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 मैरी! जब मुझे होश आया, तो मैंने अपने आपको यहां बंधा हुआ पाया. तब से यहीं बंधा हूँ. मैं उस हरामजादे को जिन्दा नहीं चुड़ूँगा. फिक्रम को जिन्दा नहीं चुड़ूँगा मैं. जिन्दान करना नहीं चुड़ूँगा. झाल जुड़ूँगा. मैं अया, यहीं चुड़ूँग का प्र-टू़ूँगा yearbester omalanta. छिंदान को बंदान को की फिर ही, मैं पिर होश्था चुड़ूआ. ढम हैelsा नहीं का नहीं. तढ़़ूूँग forwards झाल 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 झाल